सौ वर्ष जब हिंदुस्तान आजादी के मनाएगा आज की युवापिढी वो पर्चम स्वतंत्र भारत में लहराएगा अम्रित काल की ये अम्रित जेनेरेशन किस बुलंद नीव पर सौ वर्ष आजादी के मनाएगा आज उसी बुलंद नीव के कुछ उधारन आपके सम्मुक प्रस्तुत करना चाहती हूँ भारत विश्व में थर्ड लार्जिस्ट इको सिस्टम रखता है स्टार्ट अप का छे सो पचास से ज़ादा जिलों में असी हजार से ज़ादा स्टार्ट अप्स सो से ज़ादा यूनिकॉन्स जिनकी तोटल वैल्यू तीन सो तीन तीस बिलियन डॉलर से भी ज़ादा है गेज बात का संकेत है कि हिंदुस्तान की यूपीड़ी एंटोप्रणोशिप की दुन्या में हिंदुस्तान का पर्चम कैसे लहरा रहा है एक कुशल राष्ठ की रचना के लिए एक संप्रिध राष्ट की रचना के लिए युवापीडी के कौशल का विकास हो यही नरेंट्रमोदी सरकार का संकल्प है एक करोड से भी जादा स्किल्ड कौशल युप्त युवापीडी यही इम्रिज जेनरेशन है जो हिंदुस्तान के सौसाल की आजादी के पून होने पर आगामी पीडियों के लिए मार्ग प्रशस्त करेगा यह भी कहना उचित है कि सिक्षा ही वो अस्त्र है जो एक निर्भीक हिंदुस्तानी को इतना सामर्थ देता है कि वो ना सिर्फ अपने और अपनों का बलकि समाज कल्यान में भी अपनी ओर से सही योग दे सके भविश्यों को उजवल कर सके आज उस युवापीड़ी के सैक्षिक अधिकारों के जुष्टि कोण से भारत सरकार द्वारा संचालित नई सिक्षा नीती अपने आप में इस बात का प्रमाण है जबा मेडिकल कॉलेजिस की संख्या का बढ़कर 22 हो जाना हो ये इस बात का संकेत है कि भारत सरकार, मोधी सरकार, अम्रिद जेनरेशन की सैक्षिक अधिकारों के संरक्षन के लिए, व्रिद्धी के लिए किस तरहां से समर्पित है हाली में पूरे देश ने देखा कैसे हमारी महिला होकी टीम ने राष्ट का एक बार फिर गौरव बढ़ाया प्रधान मंत्री नरेंद्र भाई मोधी ने देश भर में एक हजार से जादा खेलो इंडिया सेंटर्स की स्थापना के माध्यम से स्पोर्ट्स के इस कौशल को आगे बढ़ाने में अभूत पूर्व योगदान दिया है मोधी सरकार के टॉप स्कीम के चलते आज तीन सो से भी जादा खिलाडी जो इस कीम का भिन अंग है अगामी आठ वर्ष तक सालाना पाँच लाख रुपे की सुविधा पा रहे हैं ताकि उनके स्पोर्टिंग स्किल को भारत सरकार सहीयोग दे सके इसी सहीयोग के चलते आप सब ने देखा भारत का उलिम्पिक्स में प्रदर्शन जब हिंदुस्तान के इतिहास का पहला गोल्ड मेडल एथलेटिक्स में हिंदुस्तान ने प्राप्त किया मात्र यही नहीं बलकि पारा उलिम्पिक्स में 19 मेडल इस बात का संकेत है कि हमारे दिव्यांग नौजवान भी अपने हुनर को प्रस्तुत करके राष्ट का सम्मान बढ़ा सकते हैं मैं पुना अम्रिट जेनरेशन से आवान करती हूं कि आगामी 25 वर्ष चाहे वो सिक्षा हो चाहे वो स्पोर्ट्स हो चाहे वो इंफ्रस्ट्रक्चर हो चाहे वो टेक्नलोजी हो अत्वा समाज के भिन समुदाएं को एकत्र कर दिव्यांग जनो सहित भारत के नवनिर्मान में आपकी भूमिका हो मोदी सरकार इस देश के नौजवानों को सशक्त कर बुलंद भारत बनाने के लिए अग्रसर थी, अग्रसर है, अग्रसर रहेगी धन्यवाद All right now with that we're going to be heading into a very short break but do stay with us All right now with that we're going to be heading into a very short break but do stay with us